Hello friends, how are you? Welcome back your YouTube channel SG pharma study material में। तो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से आपके YouTube channel SG pharma study material में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम, अ, अभी तक सब्जेक्ट के टॉपिक्स को पढ़ा रहे थे। आज हम लेके आए हैं एमसीक्यू क्वेश्चन, जो कि pharmacology फ़र्स्ट का है एमसीक्यू क्वेश्चन, जिसमें टोटली 50 क्वेश्चन हम आज आपको डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, जिसमें आ, आ, ये जो फ-, आप जानते हैं कि जो pharmacology ये फोर्थ सेम से स्टार्ट होता है बी फार्मा में, और D.Pharma में भी ये आपको pharmacology मिलता है। तो आज हम 50 क्वेश्चन लेके आए हैं आप सबके सामने। तो फ्रेंड्स, आप इसको ध्यान से देखते जाइएगा एंड आप कॉप-, एक कॉपी और कलम, अ, पेन ले लीजिए, जिसमें आप क्या कीजिए कि हम, अ, क्वेश्चन को पढ़ते जाएंगे और आप आंसर को सिलेक्ट करके अपने कॉपी में उसको लिखते जाइएगा। एंड लास्ट में आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ। एंड फ्रेंड्स, अगर जिस क्वेश्चन में भी आपको डाउट होगा तो आप उसे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। एंड फ्रेंड्स, आपको एक हम सजेशन देना चाहते हैं कि अगर आपने हमारा pharmacology फ़र्स्ट के यूनिट फर्स्ट का आपने टोटल लेक्चर नहीं देखा है तो आप पहले उन सभी टोटल लेक्चर को देख लीजिए, तो आपको ये ईजिली ये ईजिली सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स, जितने, जितने 50 क्वेश्चन हैं ये सब के आंसर आपको उन सभी लेक्चर्स में आपको मिल जाएंगे ईजिली। ठीक फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, चैनल को subscribe करें एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग टर्म्स, इंटरेस्टिंग लेक्चर्स के नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं पेपर को। तो फ्रेंड्स, हमारा, हम पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। फ्रेंड्स, हमारा पहला क्वेश्चन है, it is a branch of pharmacy dash dash is known as pharmacology. तो यह क्या कहा है कि, अ, जो फार्मेसी का जो pharmacology क्या है, मीन्स हम pharmacology में क्या करते हैं, pharmacology में हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, ये पूछना चाह रहा है। तो हम आइए हम ऑप्शन को देखते हैं। हमारा पहला ऑप्शन है to study about the plant, and B option है to study about the drug, and C option है to study about the reaction, and D option है to study about the neurons. तो फ्रेंड्स, हम pharmacology में क्या करते हैं, हमने आपको लेक्चर में बताया था पहले लेक्चर में इंट्रोडक्शन में कि pharmacology क्या है, जिसमें हम क्या करते हैं किसी भी ड्रग की स्टडी के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें आपको दो ब्रांच उसमें मिलते हैं आपको, एक फार्माकोकाइनेटिक्स एंड फार्माकोडायनेमिक्स। तो फ्रेंड्स, इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा, बी वाला ऑप्शन। ठीक फ्रेंड्स, कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, बी वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा इसमें सही होगा, बी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, who is the father of modern pharmacology. तो फ्रेंड्स, आप, अ, ये जानते हैं कि ये, ये सब जो जनरल क्वेश्चन है, father of pharmacology, father of pharmacognosy, Indian father of pharmacology, तो ये सब फ्रेंड्स याद करना आपको बहुत जरूरी है, क्योंकि ये सब फ्रेंड्स आपको, अ, किसी भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम में फार्मेसी से, फार्मेसी से रिलेटेड कोई भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम रहेगा उसमें भी आपके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जैसे gpat हो गया, नाइपर हो गया, या फार्मेसी के ही कुछ ऑब्जेक्टिव एग्जाम होते हैं जिसमें आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो हमारा ये वाला क्वेश्चन क्या है कि who is the father of modern pharmacology. तो हमारे मॉडर्न जो मॉडर्न pharmacology के फादर कौन है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे हैं ओसवाल्ड स्मिटबर्ग। फ्रेंड इसके बारे में हमने बताया था लेक्चर में। तो इस, इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? सी। ठीक फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? Who is the father of Indian pharmacology, मतलब हमारे Indian Indian pharmacology Indian pharmacology के फादर कौन है? तो फ्रेंड्स इसका जो सही सही आंसर है ये क्या है? डी रामनाथ चोपड़ा जी। तो इसके फादर कौन है फ्रेंड्स? रामनाथ चोपड़ा जी। तो रामनाथ चोपड़ा जी हमारे क्या है? Indian pharmacology Indian pharmacology के फादर हैं। एंड ये जो डॉक यहाँ पर ए वाला ऑप्शन है फ्रेंड्स, डॉक्टर सी कोकाटे, या इनका पूरा नाम है चंद्रकांत कोकाटे। ये क्या है फ्रेंड? ये इंडियन फादर तो हैं, लेकिन ये किसके हैं? फार्माकोग्नोसी के हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो ऐसे ही फ्रेंड्स और जो बाकी जो ऑप्शन है उसमें से हमको कुछ और नॉलेज मिलता जा रहा है तो हम उसको भी देखते चले जाएंगे। ठीक फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। हमारा है it is study of genetic basic basis for variability in drug response and also help in the development of drug. मतलब हम किस कौन सा ब्रांच है जिसमें हम क्या करते हैं कि जेनेटिक बेसिस पे हम किसी भी ड्रग डेवलपमेंट के बारे में पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स नाम से चार ऑप्शन देखते हैं, pharmacology and pharmacogenetic and pharmacogenome या नन ऑफ these. तो फ्रेंड नाम से पता चल रहा है हमारा बी वाला ऑप्शन क्या है, फार्माजेनेटिक। तो फ्रेंड्स इसका कौन सा ऑप्शन सही है? फोर्थ का बी। अब फ्रेंड्स हम फिफ्थ की बात करते हैं। Pharmacology is a dash dash of a medicine. तो कहा है कि pharmacology में एक मेडिसिन है, क्या है ये? डिफिशियंसी। तो फ्रेंड्स क्या pharmacology में हम मेडिसिन की डिफिशियंसी होती है? ऐसा नहीं है। तो फ्रेंड्स इसको एक नाम से और जानते हैं जिसका नाम है backbone of a medicine. Means pharmacology को हम क्या क्या कर सकते हैं? Backbone of a medicine. तो इसका ऑप्शन कौन सा सही है? न कि ए बल्कि कौन सा? बी। ठीक फ्रेंड्स, <clears throat> अब हम सिक्स की बात करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है W H O update list in every dash dash year. Means क्या कहा है कि जो डब्ल्यू एच ओ है ये जो लिस्ट ऑफ ड्रग है इसको कितने सालों में अपडेट करता रहता है? <clears throat> तो इसका फ्रेंड्स आंसर होगा टू। तो फ्रेंड्स इस सिक्स का आंसर होगा टू, मतलब हर दो साल में ये डब्ल्यू एच ओ क्या करता है, जो ड्रग्स की लिस्ट होता है उसको हमेशा अपडेट करता करते रहते हैं। ठीक, मीन्स कौन सा ड्रग अब उसमें से निकालना है, कौन से ड्रग अभी ऐड होंगे। ठीक फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं friends, which route drug is applied on an particular area on a site of action is known as. Means क्या है फ्रेंड्स की ऐसे कौन कौन से रूट ऑफ ड्रग हैं जो एक किसी पर्टिकुलर एरिया पे अप्लाइड किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन कौन से? पहला है सिस्टमिक रूट, दूसरा है इंटरवल रूट, तीसरा है लोकल रूट एंड चौथा है both and both A and B. तो फ्रेंड्स इसका जो ऑप्शन सही है कौन सा है? सी, लोकल रूट। अब फ्रेंड्स इसको हम जानते हैं एनेस्थीसिया से। आप जानते हैं कि एनेस्थीसिया दो होते हैं, एक लोकल एक जनरल। जिसमें जनरल क्या होता है जो लार्ज ऑपरेशंस होते हैं, ठीक, उसमें यूज किया जाता है। लेकिन लोकल में क्या होता है, किसी एक पर्टिकुलर एरिया को हमको सिर्फ वहाँ पे उसको न्यूट्रल करना है तो वहाँ पे लोकल एनेस्थीसिया का यूज किया जाता है। तो वैसे ही यहाँ पे भी हम इसको देखें कि पर्टिकुलर एरिया के लिए करा है, तो इसका मतलब क्या है, लोकल जो रूट वाले ड्रग, ड्रग हैं वहाँ पे अप्लाइड किए जाते हैं। ठीक फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा है which route follow bypass metabolism. तो फ्रेंड्स कहा है ऐसे कौन से रूट हैं जो बाईपास मेटाबॉलिज्म से पास होते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो इस, इसका ऑप्शन फ्रेंड्स आपका सही होगा बी पेरेंटल रूट, क्योंकि पेरेंटल रूट, पेरेंटल रूट आप जानते हैं फ्रेंड्स ये डायरेक्ट कहाँ कहाँ दिए जाते हैं, डायरेक्ट हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में दे दिए जाते हैं इंजेक्ट करके, जैसे आईवी हो गया, आईएम हो गया। ठीक फ्रेंड्स, बाकी ये जो topical, buccal and auricular route हैं ये सब फ्रेंड्स क्या है, ये बाईपास मेटाबॉलिज्म को फॉलो नहीं करते। ठीक फ्रेंड्स, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स नाइन्थ, नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा कौन सा, नौवां, which injection inject at a angle of 90 degree. तो फिर हमारा कौन सा क्या पूछा है कि कौन सा इंजेक्शन है जिसको हम 90 डिग्री एंगल पे देके, अ, देते हैं। फ्रेंड्स तो हम आपको रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में बताए थे कि कौन कौन से एंगल पे हम कौन कौन से इंजेक्शन देते हैं। तो यहाँ पे पूछा है 90 डिग्री मीन्स 90 डिग्री हम कौन से इंजेक्शन को देते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें हमारा ऑप्शन सही होगा ए इंट्रामस्कुलर। और हमारा जो ये इंट्रावेनस है इसको फ्रेंड्स किस एंगल पे दिया जाता है, इसको 25 डिग्री पे दिया जाता है। ठीक फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमारा कौन सा आंसर सही है, ए इंट्रामस्कुलर, जो कि 90 डिग्री पे दिया जाता है। ठीक फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Ten dash dash is based on lock key और की लॉक मैकेनिज्म, मीन्स फॉलोइंग में से ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है जो की एंड लॉक पे या लॉक एंड की पे बेस्ड होता है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है आपका एगोनिस्ट एंड बी है एंटागोनिस्ट, सी है रिसेप्टर एंड डी है बोथ ए एंड बी। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि रिसेप्टर एगोनिस्ट है, ये एगोनिस्ट एंटागोनिस्ट क्या है, ये कोई, अ, मैकेनिज्म वाला नहीं, ये क्या है एक टाइप के ड्रग है जो कि उस मैकेनिज्म में इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन ये जो रिसेप्टर है ये उस मैकेनिज्म पे बेस्ड होता है। मतलब आप जानते हैं कि मान लीजिए हमारा रिसेप्टर है तो यहाँ पे कोई ड्रग आके अगर बाइंड होता है तो वही लॉक एंड की के मैकेनिज्म पे बाइंड होता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा सी। ठीक फ्रेंड्स, एंड <clears throat> अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, inverse agonist show means कहा जो हमारा इनवर्स एगोनिस्ट है वह शो करता है क्या। पहला हमारा ऑप्शन है फुल रिस्पॉन्स, दूसरा है बी लो रिस्पॉन्स, सी है पार्शियल रिस्पॉन्स एंड डी है अपोजिट रिस्पॉन्स। तो फ्रेंड्स नाम से पता चला है कि इनवर्स, इनवर्स मीन्स उल्टा, मीन्स अपोजिट रिस्पॉन्स से शो करेगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, डी। कौन सा सही होगा फ्रेंड्स, डी वाला ऑप्शन। ठीक फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करते हैं फ्रेंड्स, है हमारा in this rapid decrease in the response of drug upon repeated administration of some dose in short in interval is known as. Means क्या है कि फ्रेंड्स कि क्या होता है कि जब हम कोई ड्रग, अ, बार बार ले, लेते, लेते हैं तो बाद में क्या होता है उस, अ, उसका जो, अ, एक्शन है वो कम हो जाता है। ठीक फ्रेंड्स, उतना ही ड्रग अगर हम बहुत, अ, कुछ, कुछ टाइम बाद लें तो उसका एक्शन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो फ्रेंड्स एक प्रकार का ये डिफिनेशन पूछ रहा है, क्योंकि ऐसे डिफिनेशन भी पूछ लेता है कभी-कभी। तो ये इसको हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो इसका ऑप्शन फ्रेंड्स आप सोचिए क्या होगा। तो फ्रेंड्स आपने नोट कर लिया, तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन अब है सी, टैचीफाइलेक्सिस। ठीक फ्रेंड्स, तो टैचीफाइलेक्सिस क्या है, इसका ऑप्शन सही है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्रेंड्स 13 क्या है कि most of the drug are excreted through the kidney by the process of, means क्या कहा है कि मोस्टली जो, अ, किडनी से जो ड्रग एक्सक्रीटेड होते हैं वो किस प्रोसेस द्वारा होते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, elimination, urination, C excretion and D distribution. तो फ्रेंड्स हमारे इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, हमारे इसमें बी वाला ऑप्शन सही होगा, क्या, यूरिनेशन। अब फ्रेंड्स, अ, अब ये तो बहुत इजी क्वेश्चन लगा है, लेकिन फ्रेंड्स कुछ लोग इसमें भी कंफ्यूज होंगे कि एक्सक्रीशन भी तो हो सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कहा है किडनी द्वारा, इस एक्सक्रीशन के अंदर ये भी आ सकता है, लेकिन अगर यहाँ पे किडनी ना कहा होता तब हमारा कौन सा ऑप्शन सही होता, सी वाला ऑप्शन सही होता। लेकिन यहाँ पे किडनी को मेंशन कर दिया, इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा, कौन सा, यूरिनेशन। ठीक फ्रेंड्स, तो आप फ्रेंड्स सभी को नोट करते जाइएगा अपने कॉपी में एंड आंसर भी लिखते जाइएगा। एंड फ्रेंड्स अगर जहाँ पे भी डाउट होगा उस क्वेश्चन को लिखिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। ठीक फ्रेंड्स, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन 14 क्या है, elimination is also known as, means का एलिमिनेशन को हम और किस नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि एलिमिनेशन मतलब एलिमिनेट करना, उसको निकालना, और, अ, जिसमें जो कि एक्सक्रीशन में मीन्स भी होता है कि बाहर निकालना। ठीक, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। तो फ्रेंड्स ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, तो आप ऐसा मत कहिए कि इत-, इतना ईजी क्वेश्चन पूछता है, ईजी भी, क्योंकि, अ, कुछ परसेंट ईजी भी क्वेश्चन रहते हैं, कुछ परसेंट हार्ड भी रहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, an inactive drug convert into an active form in is known as, means क्या है कि कुछ ड्रग ऐसे होते हैं जो इनएक्टिव होते हैं, बाद में वो एक्टिव हो जाते हैं, उस ड्रग को हम क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, तो उस ड्रग को हम बोलते हैं फ्रेंड्स प्रो ड्रग। ठीक फ्रेंड्स, प्रो ड्रग क्या होते हैं कि पहले इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं, फिर बाद में बॉडी में जाने के बाद एक्टिव फॉर्म में हो जाते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, प्रो ड्रग। मतलब हमारे इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, ए, ए वाला ऑप्शन। ठीक फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट बात करते हैं metabolism is also known as. अब फ्रेंड्स ये बहुत ही, ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है। क्या है कि मेटाबॉलिज्म को हम और किस नाम से जानते हैं, तो फ्रेंड्स मेटाबॉलिज्म को हम, अ, इसमें ऑप्शन दिया है आपका बायोकेमिकल फॉर्मेशन या बायो ट्रांसफॉर्मेशन या बायोसिंथेटिक फॉर्मेशन या बोथ बी एंड सी। तो फ्रेंड्स इसमें आपका, अ, आंसर सही होगा बी, बायो ट्रांसफॉर्मेशन। ठीक फ्रेंड्स, बायो ट्रांसफॉर्मेशन को हम मेटाबॉलिज्म के नाम से भी जानते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स, है फेज वन रिएक्शन इज. आप, हम आपको, अ, मेटाबॉलिज्म पढ़ाएँ, मेटाबॉलिज्म में दो फेज होते हैं, फेज वन एक फेज टू। तो क्या है फेज वन रिएक्शन को हम और किस नाम से जानते हैं या फेज वन रिएक्शन क्या होते हैं, तो हमारे जो नॉन सिंथेटिक रिएक्शन होते हैं फ्रेंड्स उसे हम क्या बोलते हैं, फेज वन रिएक्शन बोलते हैं। ठीक फ्रेंड्स, हमारे जो नॉन सिंथेटिक रिएक्शन होते हैं क्या होते हैं, फेज वन रिएक्शन होते हैं। और ये जो सिंथेटिक होते हैं, सिंथेटिक या कॉन्जुगेशन रिएक्शन, ये हमारे आते हैं फेज टू में। ठीक फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ये सत्रह का कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी, नॉन सिंथेटिक रिएक्शन। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। हमारा है next question, when lipid soluble convert into water soluble then polarity are. Means क्या है कि जब हमारा कोई लिपिड सोल्यूबल किसमें कन्वर्ट होता है, वाटर सोल्यूबल में, तो हमारी पोलरिटी क्या होती है, इंक्रीज मतलब बढ़ती है, बी डिक्रीज मतलब घटती है, सी मतलब कांस्टेंट मतलब नियत रहती है, डी मतलब कुछ नहीं होता। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि वाटर क्या होता है, पोलर होता है। तो जब लिपिड से पोलर में होगा तो इसका मतलब उसकी पोलरिटी क्या होगी, बढ़ेगी। तो जाहिर सी बात है इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, एटीन का ए, मीन्स क्या होगा, पोलरिटी इंक्रीज होगा। ठीक फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is full form of B triple B या बी बी बी। फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है फ्रेंड्स, ये कई जगह कई बार पूछे गए हैं, थियोरेटिकल में भी, लॉन्ग में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव में भी, gpat के एग्जाम में, में भी, और कई जो फार्मेसी से रिलेटेड जो एग्जाम होते हैं ऑब्जेक्टिव में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो कहा है कि ट्रिपल बी का फुल फॉर्म क्या है, तो फ्रेंड्स ए वाला ऑप्शन दिया है ब्लड बैरियर ब्रेन या ब्लड ब्रेन ब्लॉकर, तीसरा है ब्लड ब्रेन बैरियर, या डी है ब्लड बाउंड बैरियर। तो फ्रेंड्स इसमें आपका कौन सा सही होगा, इसमें आपका सी सही होगा, blood brain, sorry C C सही होगा, ब्लड ब्रेन बैरियर। ठीक फ्रेंड्स, तो कौन सा इसमें आप सही होगा, ब्लड ब्रेन बैरियर। ये ऐसा बैरियर है जो कि ब्लड और ब्रेन के बीच का बैरियर। ठीक फ्रेंड्स, इसलिए इसको कहते हैं ब्लड ब्रेन बैरियर। अब हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है friends, the movement of drug from systemic circulation to intestinal fluid and various other part of body is known as. ये एक डिफिनेशन आप, आपसे पूछा है फ्रेंड्स, जो कि ये फार्माकोकाइनेटिक्स में जो आप जानते हैं चार होते हैं, ADME, absorption, distribution, metabolism, excretion. तो ये एक डिफिनेशन पूछा है, तो इसका ऑप्शन फ्रेंड्स आपका सही होगा बी, डिस्ट्रीब्यूशन। हम डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन में आपको बताया था लेक्चर में, डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, पहले एब्जॉर्प्शन में क्या होता है फ्रेंड्स कि जो ड्रग होते हैं वो आ, क्या होते हैं कि हमारे जीआईटी से वो कहाँ पे जाते हैं या, या एडमिनिस्ट्रेशन साइट से कहाँ पे जाते हैं, सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाते हैं। लेकिन फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रोसेस आता है डिस्ट्रीब्यूशन। तो डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है फ्रेंड्स, जो ड्रग होते हैं वो सिस्टमिक सर्कुलेशन से कहाँ पे जाते हैं, various other part of the body, body के अदर पार्ट में या इंटेस्टाइनल फ्लूइड में जाते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, बी, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, हमारा है it is the actual amount of drug which reach into the systemic circulation is known as. तो क्या है फ्रेंड्स, उसको हम क्या कहते हैं कि उसको हम क्या कहते हैं, ये भी, ये भी इसमें भी डिफिनेशन, डिफिनेशन ही पूछा है कि उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं जिसमें कोई किसी कोई ड्रग का एक्चुअल अमाउंट उस सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाता है। तो फ्रेंड्स हम इसका भी लेक्चर ले चुके हैं बायो, जिसका नाम है बायो अवेलेबिलिटी, जो कि हमारा एक चैनल और है जिसका नाम है sg pharma dictionary, जहाँ पे वहाँ पे भी हमने इसके बारे में डिस्कस किया था डिफिनेशन। तो बायोअवेलेबिलिटी क्या होती है कि जितने ड्रग, क्योंकि हम जानते हैं कि मान लीजिए जितना हम ड्रग लेते हैं उतना पूरा यूज हम, हमारे बॉडी में नहीं होता, उस कुछ ही अमाउंट होता है। तो जो अमाउंट होता है ड्रग वही क्या होता है उसकी बायोअवेलेबिलिटी होती है। मतलब जो यूज होगा वो कहाँ जाएगा, ब्लड में जाकर तभी यूज होगा। तो वही कहा कि हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में जो ड्रग जाते हैं वो उस प्रोसेस में क्या कहते हैं, तो वो कहलाता है बायोअवेलेबिलिटी ऑफ ड्रग। उस ड्रग का क्या कहलाती है, बायोअवेलेबिलिटी। मीन्स यहाँ पे ट्वेंटी वन का कौन सा सही होगा, बी, बायोअवेलेबिलिटी। ठीक फ्रेंड्स, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है friends, blood flow circulation is directly proportional to the, means क्या है कि हमारा जो ब्लड फ्लो सर्कुलेशन है ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो फ्रेंड्स हमने लेक्चर में बताया था जब डिस्ट्रीब्यूशन आपको पढ़ाया था तो वहाँ पे हमने बताया था डिस्ट्रीब्यूशन के ये फैक्टर है एक ब्लड फ्लो। ठीक, जितना जितना ज़्यादा ब्लड फ्लो होगा जहाँ पे उतनी तेज़ी से क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन सही होगा ट्वेंटी टू का, बी, डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि हमारे ब्रेन हो गया, किडनी हो गई, इन सब जगह ब्लड फ्लो क्या होता है, बहुत तेज़ी से होता है। तो इन, तो इन सब की जगह डिस्ट्रीब्यूशन भी हमारा क्या होगा, बहुत तेज़ी से होगा। ठीक फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं ट्वेंटी थ्री का, जो कि है हमारा it is defined as the movement of drug molecule from its site of administration to the systemic circulation is known as। अब फ्रेंड्स देखिए, अभी हमने इसके पहले कुछ यहाँ पे ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन में, बीस, बीसवें नंबर के क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया कि जब हमारा सबसे पहले हमने ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन साइट पे लेते हैं, फिर वहाँ से कहाँ जाता है, ब्लड सर्कुलेशन में जाता है। तो जब एडमिशन साइट से, एडमिनिस्ट्रेशन साइट से जब हमारा कोई ड्रग सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाता है तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं फ्रेंड्स एब्जॉर्प्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा ट्वेंटी थ्री का, ए, एब्जॉर्प्शन। ठीक फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप बस ध्यान से पढ़िए तो आप, आपको आंसर इसको, इसको तुरंत पता चल जाएगा, कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है फ्रेंड्स यहाँ पे। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हमारा है एन ऑर्फेन ड्रग इज। तो फ्रेंड्स करा है एन ऑर्फेन ड्रग, ये ऑर्फेन एक टाइप का ड्रग है जो कि क्या होता है, इसका, इसका यूज कहाँ पे होता है फ्रेंड्स, तो इसका यूज होता है हमारा कि ये a drug need for treatment of rare disease, मतलब कुछ रेयर डिजीज या डिसऑर्डर होते हैं जहाँ पे इसको ट्रीटमेंट के लिए इस ड्रग का यूज किया जाता है। क्या नाम है इस ड्रग का, ऑर्फेन ड्रग। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा फ्रेंड्स, सी। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा majority of drug across bio, biological membrane permeability by, means कह रहा है कि हम, जो <clears throat> मोस्टली जो ड्रग ट्रांसपोर्ट होते हैं वो सबसे ज़्यादा किस ट्रांसपोर्ट, कौन से मैकेनिज्म पे बेस्ड ट्रांसपोर्ट होते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर हमारा होगा पैसिव। तो पैसिव ट्रांसपोर्ट से मोस्टली ड्रग क्या होते हैं, एक क्रॉस होते हैं, मतलब एक साइड दूसरी साइड जाते हैं, किसी मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हैं तो किस, किस ट्रांसपोर्ट के माध्यम से, पैसिव ट्रांसपोर्ट के माध्यम से। तो आप जानते हैं passive transport energy required process है, नहीं फ्रेंड्स, एनर्जी रिक्वायर्ड प्रोसेस ये नहीं है। ठीक, इसमें एनर्जी की जरूरत हमको नहीं होती। तो इसका ट्वेंटी फाइव का कौन सा आंसर सही होगा फ्रेंड्स यहाँ पे आपका ए, पैसिव ट्रांसपोर्ट।
अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं नेक्स्ट हमारा है the most important factor which govern diffusion of drug across capillary and other than those in brain is. <clears throat> ठीक फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स कहा कि द कौन से फैक्टर हैं जो कैप, कैपिलरी एंड उसके ब्रेन के अक्रॉस जो डिफ्यूजन होता है उस पर फैक्ट, कौन से फैक्टर इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका जो सबसे, इसका जो एग्जाम आंसर है तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा पी के वैल्यू ऑफ ड्रग। इसका क्या आंसर होगा friends, P K value of drug. नहीं फ्रेंड्स सॉरी, इसका आंसर होगा ब्लड फ्लो थ्रू कैपिलरी। क्या होगा friends, blood flow through capillary means, क्योंकि आप जानते हैं कि जितना ज़्यादा ब्लड फ्लो होगा उतनी ज़्यादा इसमें क्या होंगे, ड्रग जाएंगे, पास होंगे। ठीक, तो इस ट्वेंटी सिक्स का कौन सा आंसर होगा friends, A, blood flow through the capillary. अब फ्रेंड्स आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन नंबर है हमारा, active transport of the substance across biological membrane has following character. Means क्या है, क्या है फ्रेंड्स, जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट किसी सबस्टेंस का जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है अक्रॉस द बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन <clears throat> उसके कौन कौन से कैरेक्टर हैं, या हम शॉर्ट में कह सकते हैं, कह दें कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट के कौन कौन से कैरेक्टर हैं। तो आ, कौन से इसमें कैरेक्टर कौन सा है चारों में से। ठीक, तो पहला है इट इज़ ए स्पेसिफिक, दूसरा है इट इज़ ए सैचुरेटेड, तीसरा है इट इज़ रिक्वायर्ड एनर्जी, चौथा है डी। तो फ्रेंड्स अभी इसके पहले हमने बताया कि पैसिव ट्रांसपोर्ट क्या होता है जिसमें एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती। ऐसे जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होते हैं इसमें क्या होता है, एनर्जी की आवश्यकता होती है, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें क्या होता है जो मॉलिक्यूल होते हैं वो लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ मूव करते हैं। ठीक, मतलब कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट मूव करते हैं, और जब अगेंस्ट मूव करेंगे तो वहाँ पर उनको एनर्जी की आवश्यकता होगी। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, ट्वेंटी सेवन का सी वाला ऑप्शन। ठीक फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The most important factor governing absorption of the drug from intact skin. Means क्या है कि फ्रेंड्स इसमें कौन सा सबसे फैक्टर है जो हम क्या कहें जब किसी स्किन पे हम अप्लाई कर रहे हैं किसी भी ड्रग को तो एब्जॉर्ब होने के लिए, तो कौन सा फैक्टर इसमें सबसे ज़्यादा इफेक्ट करेगा। तो फ्रेंड्स इसमें हमारा क्या है, lipid solubility of the drug सबसे ज़्यादा इफेक्ट करेगा, सी वाला, क्योंकि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि स्किन, स्किन की अगर एनाटॉमी की बात करें तो लिपिड पाया जाता है। ठीक फ्रेंड्स, तो यहाँ पे lipid solubility of the drug ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा, ठीक, एब्जॉर्प्शन में। ठीक फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी नाइन वाला question, if the total amount of a drug present in the body at the given moment is two gram and its plasma concentration is twenty five M L, then volume of distribution is. ये फ्रेंड्स यहाँ पे ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, वैसे न्यूमेरिकल क्वेश्चन जनरली पूछता नहीं, लेकिन पूछता है तो सिर्फ डायरेक्ट फार्मूले बेस पे पूछता है, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछता है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स पूछा है वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा जब हमारा आ, क्या है कि जो ड्रग का अमाउंट है बॉडी में कितना है, टू ग्राम है, और उसका प्लाज्मा कंसंट्रेशन कितना है, 25 एम एल है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का फ्रेंड्स फार्मूला क्या होता है कि volume of distribution is equal to होता है amount of drug in the body upon plasma concentra-, plasma drug concentration. तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे हमारा अमाउंट ऑफ ड्रग कितना है, 2 ग्राम है, एंड प्लाज्मा कंसंट्रेशन कितना है, 25 एम एल है। तो हम क्या करें, तो इसका आंसर कौन-, क्या सही होगा फ्रेंड्स, बी वाला। अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, 80। ठीक फ्रेंड्स, तो ये क्या होगा, बी वाला ऑप्शन 80 क्या होगा, इसका आंसर होगा वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following is product, means ये फाल-, चारों में से कौन सा प्रोडक्ट का एक एग्जांपल है। तो फ्रेंड्स इसमें हम कौन सा, ये डी वाला ऑप्शन इनेलोप्रिल क्या है, एक, अ, प्रोडक्ट का एग्जांपल है। ठीक फ्रेंड्स, एंड अब 31 हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। 31, the following attribute of the drug tend to reduce its volume of distribution. अब फ्रेंड्स ये भी वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का ही क्वेश्चन है। ये वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस-, इससे कई क्वेश्चन पूछते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे कहा है कि वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कब कम होगा, तो चार ऑप्शन में देखते हैं। पहला है हाई लिपिड सॉल्युबिलिटी, दूसरा है लो लिपिड सॉल्युबिलिटी, तीसरा है हाई प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग, चौथा है हाई, हाई टिश्यू बाइंडिंग। तो फ्रेंड्स वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला हमने अभी बताया क्या होता है, amount of drug in the body upon plasma drug concentration. मतलब यहाँ पे प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन क्या है, वॉल्यूम ड्रग के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। मतलब जितना ज़्यादा प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन होगा या जितना ज़्यादा प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग होगी उतना कम क्या होगा, वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो यहाँ पे हमारा कौन सा फ्रेंड्स ऑप्शन सही होगा, हमारा फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सही होगा आपका सी, कौन सा, हाई प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग। ये जितना ज़्यादा हाई प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग होगा उतना कम क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक फ्रेंड्स, अब 32 की हम बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है marks redistribution is a feature of. तो फ्रेंड्स पूछा है कि मार्क रीडिस्ट्रीब्यूशन एक का एक कौन सा फीचर है, तो इसका फ्रेंड्स ऑप्शन सही होगा A, high lipid soluble drug. ठीक फ्रेंड्स, ये रीडिस्ट्रीब्यूशन आप जानते हो, रीडिस्ट्रीब्यूशन में हाई लिपिड सोल्यूबल ड्रग होते हैं, ये किसके फीचर हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन के फीचर। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स 32 का, ए वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक, अब नेक्स्ट की बात करते हैं फ्रेंड्स, द ट्रिपल बी मतलब blood brain barrier which resist the entry of many drug into the brain is constituent by. Means क्या कहा है कि जो ट्रिपल बी से, ट्रिपल बी से कोई ड्रग क्रॉस होने में रजिस्ट होता है तो कौन कौन से फैक्टर हैं। तो फ्रेंड्स पहला है P glycoprotein influx carrier in brain capillary cell, दूसरा है tight junction between endothelial cell of brain capillary, तीसरा enzyme present in brain capillary wall and चौथा ऑल ऑफ द एबव। तो फ्रेंड्स इसमें हमारे जो ती-, ऊपर के तीनों फैक्टर हैं सभी इम्पो-, सभी रजिस्ट करते हैं किसी भी ड्रग को इजीली क्रॉस करने में। ठीक, तो वहाँ यहाँ पे कौन सा फ्रेंड्स सही होगा ऑप्शन डी, मतलब ऑल ऑफ द एबव सभी। ठीक फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा क्वेश्चन है वीकली एसिड ड्रग, मतलब वीकली एसिड ड्रग इसमें कहा है कौन सा वीकली एसिड ड्रग है, तो आर क्या करते हैं, are bound to the primarily alpha, alpha avid in glycoprotein in plasma and B M R are excreted faster in alkaline urine and C है are highly ionized in gastric juice and चौथा है don't across B B B triple B. तो फ्रेंड्स इसका जो आपका आंसर सही होगा बी होगा, are excreted faster in alkaline urine. तो जो हमारे एसिडिक ड्रग होते हैं फ्रेंड्स ये क्या होते हैं कि एल्कलाइन, जो हमारे एसिडिक ड्रग होते हैं फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा एक्सक्रीट एक्सक्रीट होते हैं एल्कलाइन यूरिन में। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं थर्टी फाइव की क्वेश्चन की। तो हमारा है high plasma protein binding, means हमारा हाई प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग क्या होता है फ्रेंड्स, तो कौन कौन सा ऑप्शन दिया है, increase volume of distribution of drug. तो फ्रेंड्स ये तो गलत है, अभी हमने इसके पहले एक क्वेश्चन में था कि जितना ज़्यादा प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग होगा उतना कम डिस्ट्रीब्यूशन होगा। एंड नेक्स्ट हमारा facilitated glomerular filtration of the drug, ये भी नहीं होगा फ्रेंड्स। एंड सी हमारा minimise drug interaction and D हमारा generally make drug long acting. तो फ्रेंड्स आप, आ, आपको, आपको हम प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग जब लेक्चर ले रहे थे उसमें हमने बताया था कि प्लाज्मा प्रोटीन क्या करता है कि कोई भी ड्रग को बाइंड कर लेता है और जल, वो लॉन्ग टाइम तक एक्शन देने के लिए। ठीक फ्रेंड्स, तो यहाँ पे कौन सा फ्रेंड्स सही होगा answer, D, generally make drug long acting. ठीक फ्रेंड्स, जो कि ये इरिवर्सिबल एक्शन भी शो करता है, रिवर्सिबल एक्शन, एक्शन भी शो करता है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स थर्टी सिक्स की। हमारा क्वेश्चन है which drug undergo high degree of first pass metabolism in liver. तो फ्रेंड्स कहा है कि फर्स्ट पास, अ, मेटाबॉलिज्म लीवर में सबसे ज़्यादा कौन सा ड्रग, अ, अ, पास होता है। ठीक फ्रेंड्स, तो इसका कौन सा आंसर सही होगा फ्रेंड्स, तो इसका, अ, होगा ये फ्रेंड्स क्या होता है कि इसमें लो ओरल एबिलिटी मीन्स जो, अ, जो जितना ज़्यादा ही फर्स्ट पा-, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म से जो ड्रग पास होंगे उसकी बायोबिलिटी उतनी ही कम होगी, और जो बाई पास होंगे उसकी बायोबिलिटी उतनी ज़्यादा होगी। जैसे हमारे जो, अ, पेरेंटल रूट के जो ड्रग होते हैं ये बाई पास होते हैं, जिनकी बायोबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है, ए, किसके कंपेरिजन में, इंटरल रूट के या ओरल रूट के कंपेरिजन में। ठीक फ्रेंड्स, इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, थर्टी सिक्स का ए। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट बात करते हैं थर्टी सेवन की, which route of the drug administration is most likely to lead to the first pass effect. Means का है फ्रेंड्स कौन सा रूट एडमिनिस्ट्रेशन, अ, जो है फर्स्ट पास, अ, ये फर्स्ट पास इफेक्ट को ज़्यादा, अ, लीड करता है। ठीक फ्रेंड्स, तो इस, इसका भी ऑप्शन ये इसी से होगा, थर्टी सिक्स थर्टी सेवन लगभग सेम ही है, तो इसका भी ऑप्शन कौन होगा फ्रेंड्स, बी, क्योंकि ये ये क्या करता है ओरली जो रूट होते हैं ये फर्स्ट पास जो मेटाबॉलिज्म होता है इसको ज़्यादा फॉलो करते हैं। ठीक फ्रेंड्स, मतलब जी I T tract को ज़्यादा फॉलो करते हैं और बाकी सब रूट के, अ, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के अपेक्षा। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं थर्टी एट की। हमारा थर्टी एट क्वेश्चन कौन सा है, pick out the parenteral route of medicinal agent administration. Means friends का है कि, अ, ये जो इसमें से कौन से पेरेंटल रूट, अ, मेडिसिनल क्या है फ्रेंड्स, हमारे जो, अ, पेरेंटल रूट में, तो फ्रेंड्स कहा है इसमें से हमारे कौन से एक पेरेंटल रूट वाले एडमिनिस्ट्रेशन वाले ड्रग हैं या टाइप हैं। तो फ्रेंड्स जानते हैं कि ओरल, सबलिंगुअल, रेक्टल ये सब किसमें आते हैं, आपके इंटरनल रूट में आते हैं जो कि जीआईटी को फॉलो करते हैं। लेकिन हमारा जो सी वाला ऑप्शन है सबक्यूटेनियस, ये क्या है, पेरेंटल रूट के टाइप है। तो फ्रेंड्स इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा 38 का सी। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा biological barrier are include all except, means ये फॉलोइंग चार ऑप्शन दिए, इसमें से कौन सा एक बायो-, सभी बायोलॉजिकल बैरियर हैं एक को छोड़ के। तो फ्रेंड्स हमारा सेल मेम्ब्रेन भी किस में आता है, बायोलॉजिकल बैरियर में भी आता है, एंड रीनल ट्यूब्यूल भी बायोलॉजिकल बैरियर में आता है, सॉरी रीनल ट्यूब्यूल क्या आता है, बायोलॉजिकल बैरियर में नहीं आता, एंड कैपिलरी वाल भी बायोलॉजिकल बैरियर में आता है, एंड प्लेसेंटा भी बायोलॉजिकल बैरियर में आता है। तो फ्रेंड्स इसमें कौन सा नहीं होगा बायोलॉजिकल बैरियर, रीनल ट्यूब्यूल। तो फ्रेंड्स इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा, इसका ऑप्शन सही होगा हमारा बी, रीनल ट्यूब्यूल, जो कि बायोलॉजिकल बैरियर में नहीं आते। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है bio transformation of a medicinal substance result in, means जो बायो ट्रांसफॉर्मेशन के बाद हमको क्या रिजल्ट मिलता है किसी सबस्टेंस का। तो फ्रेंड्स क्या होता है बायो ट्रांसफॉर्मेशन के बाद, हमारा होता है कि फास्टर यूरिनरी एक्सक्रीशन या स्लोअर यूरिनरी एक्सक्रीशन या ईजियर डिस्ट्रीब्यूशन इन ऑर्गेनिज्म या हायर बाइंडिंग टू मेम्ब्रेन। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि बायो ट्रांसफॉर्मेशन या मेटाबॉलिज्म के बाद कौन सा प्रोसेस आता है, हमारा एक्सक्रीशन आता है। तो और एक्सक्रीशन भी फास्टर ही होगा, यूरिनेशन हो रहा है, तो इसमें ए वाला ऑप्शन क्या होगा, फास्टर यूरिनरी एक्सक्रीशन। ठीक फ्रेंड्स, तो 14 का ए वाला ऑप्शन सही होगा। एंड फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं 41 की। तो 41 हमारा क्या है friends, metabolism of drug action is explored by, means ये जो मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग एक्शन है ये किसमें हम देखते हैं, आप हम, हमने आपको बताया था pharmacology के दो ब्रांच हैं, फार्माकोकाइनेटिक्स एंड फार्माकोडायनेमिक्स। तो फार्माकोकाइनेटिक्स में हम चार देखते हैं, कौन कौन से, सॉरी यहाँ पे फोर्टीन वन का क्वेश्चन का है मैकेनिज्म ऑफ ड्रग एक्शन। ठीक friends, mechanism of drug action को हम किसमें देखते हैं, तो हमने बताया था फार्माकोकाइनेटिक्स में हम क्या देखते हैं, चार चीज़ देखते हैं, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन। लेकिन हमारा जो फार्माकोडायनेमिक है इसमें हम क्या करते हैं, किसी भी ड्रग के मैकेनिज्म के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे 41 का फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा, बी, कौन सा, फार्माकोडायनेमिक। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 42, movement of solvent molecule from higher to lower concentration known as, means ये भी एक डेफिनेशन है या प्रोसेस है। मीन्स क्या है कि जब किसी सॉल्वेंट मॉलिक्यूल का मूवमेंट हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव होता है तो उसे हम क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स हम अभी हमने कुछ टाइम पहले भी क्वेश्चन और पैसिव डिफ्यूजन, पैसिव ट्रांसपोर्ट में बताया था। तो पैसिव ट्रांसपोर्ट क्या होता है कि इसमें कोई भी सॉल्वेंट का मूवमेंट हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, पैसिव ट्रांसपोर्ट कहते हैं, जिसमें एनर्जी की आवश्यकता नहीं होती। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा 42 का, ए वाला ऑप्शन, मतलब पैसिव ट्रांसपोर्ट। ठीक फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 43 हमारा है volume of distribution is the, means का वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है हो सकता है क्या? पहला है directly proportional to the amount of drug in body, and B है directly proportional to the plasma protein plasma drug concentration, C हमारा indirectly proportional to the plasma drug concentration, and D हमारा है बोथ ए एंड सी। तो फ्रेंड्स वॉल्यूम ऑफ ड्रग का फार्मूला भी हमने बताया था, क्या होता है? The amount of drug in body upon plasma drug concentration. तो फ्रेंड्स जब अपान के नीचे कोई आता है तो वो उस चीज़ का इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और जो उसके अपान के ऊपर आता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Means volume of distribution amount of drug in body के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एंड प्लाज्मा कंसंट्रेशन के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो फ्रेंड्स हमारे इसमें ए वाला भी सही है, सी वाला भी सही है, तो मीन्स इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो कौन सा होगा? डी होगा, ठीक, क्योंकि हमारा क्या है यहाँ पे दोनों है, means both A and C, ठीक फ्रेंड्स। अब हम फोर्टी फोर क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या phase two of drug metabolism is also known as, आप जानते हैं कि हमारा जो ड्रग मेटाबॉलिज्म दो फेज पे, दो फेज मैकेनिज्म पे बेस्ड है, फेज वन एक फेज टू। तो फेज वन को हम और किस नाम से जानते हैं? नॉन नॉन सिंथेटिक। ऐसे फेज टू को हम किस नाम से जानते हैं फ्रेंड? सिंथेटिक या कॉन्जुगेशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन है, सी वाला ऑप्शन दोनों सही है। तो मीन्स हमारा जो सॉरी यहाँ पे ए वाला ऑप्शन एंड सी वाला ऑप्शन दोनों सही है। मीन्स नॉन सिंथेटिक भी होता है इसको कहते हैं एंड कॉन्जुगेशन भी कहते हैं। तो हमारा यहाँ पे डी वाला ऑप्शन सही होगा, बोथ ए एंड सी। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, majority of the drug are metabolized in, means कहा है कि फ्रेंड्स मोस्टली जो ड्रग हमारा कहाँ पे मेटाबोलाइज होता है? तो फ्रेंड्स इसमें इसका ऑप्शन सही होगा बी, लीवर में। तो मोस्टली जो हमारा ड्रग होता है ये लीवर में मेटाबोलाइज होता है, ठीक फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट हमारा फ्रेंड है फ्रेंड्स बाकी और, और कई ऑर्गन्स होते हैं जैसे किडनी भी हो गया, वहाँ मेटाबोलाइज होता है, लेकिन फ्रेंड्स जो लीवर होता है वहाँ पर सबसे ज़्यादा मेटाबोलाइज होते हैं ड्रग। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं forty six, distribution of drug depend on, means हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ड्रग है वो किस पे डिपेंड करता है? तो फ्रेंड्स पहला दिया है ब्लड फ्लो, दूसरा दिया है लिपोफिलिसिटी एंड नेक्स्ट दिया है कैपिलरी परमेबिलिटी या ऑल ऑफ दिस। तो फ्रेंड्स इसमें हमें तीनों दिख रहा है, मीन्स ब्लड फ्लो पे भी डिपेंड करता है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन, लिपोफिलिसिटी पे भी डिपेंड करता है एंड कैपिलरी परमेबिलिटी पे भी डिपेंड करता है। जो इस डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन का एक लेक्चर हमने ले लिया जिसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हमने। आप इसलिए हम कहें कि अगर आप हमारे सभी लेक्चर को अभी नहीं देखे हैं pharmacology फर्स्ट के यूनिट फर्स्ट को, तो आप पहले उसको अच्छे से देख लीजिए, तो आपको यहाँ जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं सब ईजिली सॉल्व हो जाएंगे आपके, ठीक फ्रेंड्स। अगर तब भी, भी अगर कोई आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर कीजिएगा, ठीक फ्रेंड्स। तो हमारा फोर्टी सिक्स का कौन सा होगा फ्रेंड्स सही? डी वाला option, all of the all of these, मतलब सभी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फ्रेंड्स है हंड्रेड परसेंट बायोबिलिटी इन, मीन्स क्या है फ्रेंड्स चार ऑप्शन दिए इसमें से किसमें हमें हंड्रेड परसेंट बायोबिलिटी मिलती है। तो फ्रेंड्स हम आपको रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में बताए थे कि जो इंटरनल में होता है इसमें हमें हंड्रेड परसेंट बायोबिलिटी नहीं मिलती, लेकिन जो पेरेंटल होता है मीन्स जो इंजेक्टेड ड्रग होते हैं जैसे आईवी हो गया, आईएम हो गया, तो इन सब में क्या होता है कि हमें हंड्रेड परसेंट बायोबिलिटी मिलती है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला ऑप्शन, आईवी, आईवी मतलब इंट्रावेनस, ठीक फ्रेंड्स। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Forty eight, absorption of drug depend on except, means हमारा जो एब्जॉर्प्शन, किसी भी ड्रग का एब्जॉर्प्शन है किस पे डिपेंड करता है, एक को छोड़ के। तो हमारा पहला एक्वस सॉल्युबिलिटी, इस पर भी डिपेंड करता है फ्रेंड्स, कंसंट्रेशन इस पर भी डिपेंड करता है। तीसरा है हमारा ब्लड फ्लो एंड चौथा हमारा एरिया ऑफ एब्जॉर्प्शन सरफेस। तो फ्रेंड्स ब्लड फ्लो क्या होता है कि ये डिस्ट्रीब्यूशन का एक फैक्टर है, लेकिन ये, ये एब्जॉर्प्शन पे एब्जॉर्प्शन पे डिपेंड नहीं, तो हम-, हमारा जो एब्जॉर्प्शन है ये ब्लड फ्लो पे डिपेंड नहीं करता। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स 48 का, सी, ब्लड फ्लो। अब हम फ्रेंड्स 49 क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा 49 question, which of the following is not the subject for the pharmacodynamic. Friends का इसमें कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जो फार्माकोडायनेमिक का पार्ट नहीं है। तो फ्रेंड्स पहला है मैकेनिज्म ऑफ ड्रग, तो मीन्स हम इसमें कह सकते हैं फार्माकोडायनेमिक में हम क्या क्या पढ़ते हैं और क्या नहीं पढ़ते, यही हमें देखना है कि क्या इसमें हम नहीं पढ़ते। तो mechanism of action friends pharmacodynamics पढ़ते हैं, हाँ पढ़ते हैं। फेज ऑफ मेटाबॉलिज्म, तो फ्रेंड्स ये मेटाबॉलिज्म ये किसका फेज है, ये, ये किसका पार्ट है, ये फ्रेंड्स फार्माकोकाइनेटिक्स का पार्ट है, जिसमें चार पार्ट है, absorption, distribution, metabolism and excretion. तो फ्रेंड्स हमें बी मिल गया, बी तो बी सही होगा, तो बाकी दोनों भी देख लेते हैं। बायोकेमिकल इफेक्ट फ्रेंड ये भी देख, ये भी हम पढ़ते हैं फार्माकोडायनेमिक्स में, या नन ऑफ दीज। तो फ्रेंड्स में हमें बी वाला ऑप्शन सुटेबल सही है, ठीक फ्रेंड्स, फेज ऑफ मेटाबॉलिज्म जो कि फार्माकोडायनेमिक का पार्ट नहीं है, तो इसका कौन सा फ्रेंड सही होगा, बी। एंड फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हमारा है 50, माइक्रोसोमल एंजाइम इज, मीन्स इसमें कौन सा एक माइक्रोसोमल एंजाइम है, ठीक फ्रेंड्स। तो माइक्रोसोमल एंजाइम कौन सा है, ऑक्सीडेज, मो-, मोनो, मोनोजाइनेज या एस्टरेज या एमाइडेज। तो फ्रेंड्स इसमें जो बी वाला ऑप्शन है मोनोजाइनेज, ये हमारा क्या है, ये एक माइक्रोसोमल एंजाइम है। बाकी जो ये तीनों हैं ऑक्सीडेज, एस्टरेज एंड एमाइडेज, ये तीनों क्या है फ्रेंड, नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम है। तो 50 का कौन सा फ्रेंड सही होगा, बी, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इन सब का आंसर आप अपने कॉपी में अगर आपने नोट किया है तो अब आप मैच करिए, आपका कितना, आप, आपने कितना सही किया, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपने कितना सही किया। एंड फ्रेंड्स अगर कहीं पे भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा उस क्वेश्चन को लेकर। एंड इसको, इसको देखने से पहले आप अगर आप फिर भी आप कहीं डाउट लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स करने से पहले आप एक बार हमारे जो पिछले जो जितने भी लेक्चर हैं pharmacology फर्स्ट के यूनिट फर्स्ट के, आप उसको अच्छे से देख लीजिए, इसलिए समझ में आपका डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को इसको आप like करना ना भूलिए एंड अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए। वीडियो को इन तक देखने के लिए friends thank you and take care.